हेलो एवरीवन, मेरा नाम है विक्रम सिंह और आप देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल maths_ka_keeda। तो गाइज sppu ने गाइडलाइंस रिलीज करी है एग्जामिनेशन के लिए। किनके एग्जामिनेशन के लिए? जिनका backlog का एग्जामिनेशन है या फिर परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट एग्जामिनेशन है, उनके गाइडलाइंस रिलीज कर दी। अब इसमें सब कुछ बताया गया कि रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, कब से एग्जाम है, किस मोड में एग्जाम होगा, कितने क्वेश्चंस होंगे, सारा कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। सारा कुछ आपको गाइडलाइंस पॉइंट टू पॉइंट बताऊंगा। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस पहला पॉइंट इसमें जो बोला है, पहली चीज़ तो बोल दी कि थर्ड दिसंबर से सिक्सटीन दिसंबर के बीच में आपका एग्जाम होगा। अब आगे सुनिए, अब रिटर्न एग्जाम की बात करें, रिटर्न एग्जाम होगा। अब सुनिए इसके बाद में क्या बोला है गाइडलाइंस में, पहली चीज़ बोला है कि ओरल प्रोजेक्ट और सेमिनार जो एग्जामिनेशन होगा वो टेलीफोन या फिर गूगल मीट या फिर माइक्रोसॉफ्ट मीट या दूसरे ऐसे जो ऐप्स है या सॉफ्टवेयर है उनके थ्रू आपका ओरल प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स जो है वो सेमिनार एग्जामिनेशन लिए जाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद में क्या बोला है, 26 नवंबर से सेकेंड दिसंबर तक ये सारा कुछ होना चाहिए। ये सारा कुछ जो आपका प्रोजेक्ट्स वगैरह सारा कुछ 26 नवंबर से सेकेंड दिसंबर के बीच में हो जाना चाहिए। और इसका जो रिकॉर्ड है सारा कॉलेज अपने पास रखेगा, बाद में यूनिवर्सिटी को सबमिट करेगा। तो उसके आगे क्या बोला है, रिटर्न एग्जामिनेशन की बात है। अभी तो ओरल प्रोजेक्ट की बात हमने कर ली है सेकंड ट्वेंटी सिक्स नवंबर से सेकंड दिसंबर। तब रिटर्न एग्जामिनेशन में थर्ड दिसंबर से सिक्सटीन दिसंबर के बीच रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। और इसका जो रिजल्ट है वो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर के पहले पहले कॉलेज को, यूनिवर्सिटीज़ को देना पड़ेगा। That means इसका मतलब क्या होता है समझिए कि कॉलेज ही आपका एग्जाम लेगा। That means college he paper बनाएगा, कॉलेज ही शेड्यूल करेगा आपका जो एग्जाम का जो शेड्यूल है ती, तीन, उसको शेड्यूल तीन से सोलह के बीच करना पड़ेगा। कॉलेज ने, यूनिवर्सिटी ने उनको एक डेट दे दिया, अब उसके बीच में कॉलेज वाले अपना टाइमिंग, टाइम टेबल बनाएंगे और पेपर सेट करेंगे, सब कुछ कॉलेज करने वाले, मतलब कॉलेज के लेवल पे एग्जाम होने वाला है, तो टेंशन मत लेना बिल्कुल भी। तो आपका रिजल्ट बिफोर ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर के पहले रिजल्ट कॉलेज यूनिवर्सिटी को दे देगा, उसके बाद यूनिवर्सिटी उसे बना करके आप, आपको अनाउंस करेगा, ठीक है। उसके बाद में एमसीक्यू कैसे एग्जाम्स होने वाले हैं, तो एमसीक्यू मोड में होने वाला एमसीक्यू पैटर्न रहेगा। आप चूज करते हैं online mode, offline mode choose कर सकते हो। एमसीक्यू पैटर्न में होगा और फिफ्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे टोटल आउट ऑफ सिक्सटी, ठीक है। वो भी उसके लिए एक घंटा मिलेगा। अब उसके अंदर फोर्टी परसेंट जो क्वेश्चंस रहेंगे वो ईजी रहेंगे, फोर्टी परसेंट मॉडरेट क्वेश्चन रहेंगे, that means average, और ट्वेंटी परसेंट डिफिकल्ट क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब कॉलेज है सारा टाइम टेबल शेड्यूल करेगा। उसके बाद में बोला है डिसेबल स्टूडेंट्स जो है उनको ट्वेंटी मिनट्स एक्स्ट्रा मिलेंगे और वो हायर कर सकते हैं कोई उनके साथ असिस्टेंट या फिर राइटर, अगर वो प्रिंसिपल से बात करके। तो गाइस इस वीडियो, इस पूरे सर्कुलर में ये पूरा पॉइंट टू पॉइंट मैंने आपको अच्छे से लिख करके मैंने रखा, फिर आपको एक्सप्लेन कर दिया गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए अपने ग्रुप्स में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये गाइडलाइंस पहुंच जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much for watching the video.